Hello guys, a very warm good morning to all of you to Nitish Commerce Classes. <coughs> दोस्तों, मैंने आप लोग के लिए मॉडल पेपर जो स्टार्ट कर दिया हूं और इसके पहले मैंने चार क्वेश्चंस जो है आपका आ, जो आपका BST से संबंधित है क्लास टेंथ का मैंने पीछे ही अपलोड दो दिन में कर चुका हूं। अगर आप नहीं देखे तो वहां पे आप जाके देख लीजिएगा। बहुत ही तरीके से मैंने समझाने का कोशिश किया हूं, नोट्स भी दिया हूं। और आज मैं लेकर आया हूं क्वेश्चन नंबर 36 और 46। 36 से 2 मार्क्स का जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहले समझते हैं, एक बार अगर आप समझ गए तो आराम से खुद ही लिख लीजिएगा, फिर भी मैं आप लोग के लिए नोट्स लिख के लाया हूं। तो चलते बिना समय को वेस्ट किए हुए स्टार्ट करता हूं और आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि और किस तरह का आपको वीडियो की जरूरत है। तो चलते हैं दोस्तों, बिना समय को वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं आज का फुल वीडियो। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन है विनिमय साध्य प्रलेख क्या है। ये मॉडल पेपर का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2 मार्क्स का। दोस्तों क्या होता है कि किसी को भी अगर पैसा अगर नगद में पेड करना है, नगद में तो कर देते हैं, तो क्या नगद के अलावा भी क्या कुछ ऐसा इंस्ट्रूमेंट है, क्या कोई ऐसा औजार है जिसके थ्रू हम लोग आपका किसी को भी पैसा दे सकते हैं, नगद ना देकर कोई ऐसा चीज है? जी हाँ, उसी को बोला गया है विनिमय साध्य प्रलेख, जिसके अंतर्गत आपका प्रतिज्ञा पत्र प्रोमिसरी नोट आ जाता है दोस्तों, चेक आ जाता है, चेक के थ्रू हम लोग देते हैं, और एक होता है आपका बिल्स ऑफ एक्सचेंज जिसे विनिमय पत्र कहते हैं। तो इसे हम लोग को बोला जाता है विनिमय साध्य प्रलेख, निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट। ठीक है, जो धारक को दे होता है। यहाँ पे लिखे है विनिमय साध्य प्रलेख पत्र से तात्पर्य किसी प्रतिज्ञा पत्र, विनिमय विपत्र, बिल्स ऑफ एक्सचेंज और चेक से होता है, जिसका भुगतान आदेशित व्यक्ति को जिसको देना है उसे दे होता है, उसे देना होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46 में, जो 3 मार्क का क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे नहीं लिखा हूं लेकिन 3 मार्क्स का क्वेश्चन 46 नंबर में आया हुआ है मॉडल पेपर में। तो देखिए, चालू खातों के गुण का मतलब जानते चालू खाता क्या होता है दोस्तों, कि ये बड़े व्यवसायियों के लिए, बड़े जो व्यापार करते हैं, ये बिजनेसमैन के लिए होते हैं। ठीक है, ये खाता, और इसमें आप दिन में कितना बार जमा कीजिए, कितना बार पैसा निकालिए, इसके लिए कोई भी आपका रुकावट नहीं होती है, जिसे हम चालू खाता कहते हैं। देखिए इस खाता से क्या एडवांटेज है जो मैं आप लोग के सामने लिखा हूं। सबसे पहला, सुविधाजनक लेन देन। सुविधाजनक लेन देन का मतलब हुआ कि आप कितना बार आप जो है पैसा निकाल रहे हैं, जमा कर रहे हैं, इसमें किसी भी तरह का रिस्ट्रिक्शन नहीं होती है दोस्तों। इस कारण ये सुविधाजनक इसमें लेन देन होता है। दूसरा क्या है, रुपया जमा करने व निकालने की स्वतंत्रता। आप इस खाता को खोलने से सबसे बड़ी फायदा यह है, it is the beneficial for you कि how many times withdraw, how many times deposit, there is no restrictions. यहाँ पे किसी तरह का रिस्ट्रिक्शन नहीं होता कि कितना बार पैसा आप निकाल रहे हैं, जमा कर रहे हैं, किसी तरह की रुकावट नहीं होती है। तीसरा, आर्थिक सहमति देना। देखिए दोस्तों, इस खाता खोलने से जो भी मतलब खातेदारी होते हैं, अकाउंटेंट जो होते हैं, ये आपने आपको प्रमाण बताते कि मेरा आर्थिक स्थिति मजबूत है, क्योंकि ये खाता सिंपल आदमी के लिए है नहीं, क्योंकि बड़े बड़े व्यवसायी लोग, और व्यवसायी का मतलब क्या, बिजनेसमैन मतलब पैसा वाले लोग, तो ये आर्थिक सपोर्ट करता है कि मेरा फाइनेंशियल स्थिति मजबूत है। ये अकाउंटेंट खातेदारी लोग अपने आप को प्रूव करते हैं, तो ये आर्थिक सम्मति भी <coughs> देता है। और चौथा है अधिविकर्ष पर ऋण लेना। अब यहाँ पे समझते हैं अधिविकर्ष का मतलब क्या होता है, ओवरड्राफ्ट। ओवरड्राफ्ट का मतलब है दोस्तों, जैसे आपको मान लेते हैं खाता में एक करोड़ जमा है और आपको दो करोड़ की जरूरत है, तो उसी को बोलते हैं ओवरड्राफ्ट। मतलब जितना पैसा जमा है उससे ज्यादा आप बैंक से कर्जा ले सकते हैं, लेकिन कर्जा उसी को दिया जाता है दोस्तों जिसका खाता जो है चालू खाता होता है, करंट अकाउंट होता है, इसी को बोलते हैं अधिविकर्ष। तो इस खाता खोलने से आपको ओवरड्राफ्ट की सुविधा मिलती है, जिसके थ्रू आप लोन ले सकते हैं। तो कैसा लगा वीडियो, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, क्योंकि एग्जाम बहुत ही नजदीक आ गया है, ताकि उनका भी नॉलेज आगे बढ़ सके। और अभी तक मेरे Telegrams Channel ज्वाइन नहीं किए हैं, जहां पे मैं आप लोग के लिए सारा नोट्स और एक्सप्लेन तरीके से वहां पे मैं प्रोवाइड कर दिया हूं और करने वाला भी हूं, सारा मैं अपलोड करूंगा। पिछला वर्ष का भी मैंने अपलोड किया था, वहां पे आप जाके एंजॉय कर सकते हैं। अगर दोस्तों को पता नहीं तो दोस्तों को जरूर शेयर कर दे। चलते हैं दोस्तों, बिना समय को वेस्ट किए हुए कल एक नया वीडियो के साथ स्टार्ट करते हैं आपका नया वीडियो। Thank you guys.